जी असलाम लीकूम तो अभी हम निकल पड़े हैं एक वेली आ रही है वो देखने के लिए जब भी आप मालम जबा आएं तो आपको पहले जो आपको गाड़ी खड़ा करना पड़ती है इदर परल कॉंटिनेंटल जो होटेल है उसी की पार्किंग होती है उस जगा आप गाड किराय पे लेकर घूमने निकल जाएं यह जीप वाले आपको दो या तीन पॉइंट आपको घूमाते हैं जूकर रीजनेबल रेट्स में आपको एक अच्छा पैकेज मिल जाता है विद चेयर लिफ्ट तो हमने यह गाड़ी ली है भाई जो हैं हमारे साथ हैं यह देखिए तो अभी हम वहाँ उस ड्यली में पहुंचने वाले हैं तो यह देखिएगा इस गाड़ी में पांच छे लोग इजली आ जाते हैं यह एक ही रास्ता है बड़ा कम्प्लिकेटर सा एक अडवेंचर नमा जो है सफर है बहुत मज़े का यह देखिए आप यह बच्चे साथ चल रहे हैं क्योंकि यह अभी गाड़ी के साथ आते हैं क्योंकि जब भी कोई साथ गाड़ी के चलते हैं कि कोई नकी हल्प की जाए तो यह सफर यह रास्ता आप देखें आपके सामने यह साथ देखिएगा एक ही रास्ता है कि इस अब यह देखें यह जटेए अधिया बिल्कुल चोटी सी सड़क है ये एक ही गाड़ी की गुजरने की गुजैश है और ये देखी ये साथ में जो पहाड आस्मान जो है वो इतना खूबसुरत मंद्धर आगे देखाओ ये भाई हमारे ट्रैवर ये रास्ता जीब माशाला तो ये एक अच्छा पैकेज होता है आप जब भी आएं तो आप ये गाड़ी जो है वो जीप हायर करें ये आपको अच्छे रेट्स में मिल जाती है हमने इसको दिये थे पच्छी सो के करीब जो इसका क्राया है टोटल पैकेज जो हमारा था ये तक्रीबन बनाए साथ हजार सम्थिंग में जिसमें हमें चेयर लिफ्ट भी ये घुमाएंगे और ये गाड़ी पे हमें ये पॉइंट्स हैं दो ये भी हम ये भाई हमें विज माशाला जी ये हमारा पॉइंट बस हम अभी करीब ही हैं पहुंचने वाले हैं तक्रीब में डेड़ दो मेंट ये डाई मेंट का जो है वो पड़ा रास्ता बलके ये पहुंच गये हैं यहां से जब हम टर्न लेंगे तो आगे जो है स्टाफ है आखरीन का ये बच्चे जो गाड़ी खड़ी है हमारा वो एंड है वहां पर जाके ये भाई गाड़ी खड़ी करेंगे अपनी और हमें एक दो घंड़ा ये देंगे गोमने के लिए और फिर इसके बाद हम नेक्स्ट जो है वो अगली वीडियो में आपको दिखाएंगे जो ग्रीन वेली है वो तो हम थोड़ी देर में ग्रीन वेली पहुंचने वाले हैं यह तुन लिया